हाई गाईज दिस इस काशिफ मिर्जा आज की वीडियो में हम एच एसके टू के एक ग्रेबर पार्टिकल को फोकस करेंगे हैं हम तकरीबन तमाम ग्रेबर पार्टिकल के उपर और वर्ब्स के उपर भी वीडियो बना चुके हैं और सारी वीडियो अप्लोड़ें इसके बावजूद अगर एच एसके वन का कोई ग्रेबर पार्टिकल हमने कवर नहीं कराया और वह आपको समझ नहीं आ रहा तो आप कमें सेक्शन में हमें बता सकते हैं हम उसके पर भी वीडियो बना देंगे लेकिन इस वीडियो से अब हम हम एच एसके टू के स्लेबर को फोकस करना शुरू करेंगे आज हम जिस गयर पार्टिकल को फोकस करेंगे वह गयर पार्टिकल है जी यह थार्ड टोन है जी इसके दो जो आज की वीदियो मेंहें हम सिर्फ इसके इंटरियो को फोकस करेंगे या ने यह सीख है कि भूद के ज़रीर आप सवाल कैसे फूशिल सकते हैं जवाब कैसे सकते आप दय सकते हैं उसके के दूसरी वीडियो बनेंगे तो आज की वीडियो में हम बस ये पढ़ेंगे कि इस लफ्ज के जरीए आप हाउ मैनी ये सवाल कैसे पूछ सकते हैं अचा इससे पहले कि हम आगे बढ़ें सक्टेंस पर जाएं पहले ये समझ लीजिए कि ये वर्ड उस चीज की ताजात पूछते के लिए यूज होता है कि जिसके बारे में यू नो कि वो दस या दस के लगभग है बहुत ज्यादा नहीं है दस या दस के आसपास ही है तो उन्ही चीजों की यह उन्ही अफ्राद की कॉंटिटी पूछते के लिए आप इस ग्राव पार्टिकल के इस्तवाल करते हैं साकरव आपके हमार बहुत पहले सेट नियों जीचेंग चुंगों पंयो नी उचेंग चुंगों पंयों नी जीचेंग चॉंगों पंयों निए means you, या means to have and जीच har menSI, ग़ ये मेजरवेर्ट है जी एगा चोंगो फंग्यो, नी means you, यो means to have, जी means how many, ग ये measure word है, चोंग्गो means China, फंग्यो means friend, तो चोंग्गो फंग्यो means Chinese friends, तो आप पूछ रहे हैं के, you have how many Chinese friends, तुमारे पास कितने चीनी दोस्त हैं, इसकी जो translation बन दी है, वैसे यो लफस की वो यह है के to have something, लेकिन इसके जो sentence के माइने हैं, वो यह है के तुमारे कितने चीनी दोस्त हैं, अब मिसार के तौब है, आप जवाब देते हैं, आप कहते हैं, वो यह सेंग चुंगो भंगयो, वो यह सेंग चुंगो भंगयो, वो यह सेंग चुंगो भंगयो, पूरा sentence सेम है, सिर्फ जी, means how many, की जगह आपने आंसर डाल दिया, सेंग मीन्स थ्री तो आपने पूरा सेंज सेम है बस उस लफ्स की जगा आपने आंसर दे दिया क्वांटिटी बता दी हमारे पास जो दूसर सेंज है वो है नी जिया यो जी खाऊ रहन? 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 नी जिय कि अब वाघती जाए तो यही major word use होता है Renn means person तो आप पूछ रहे हैं कि तुम्हारे घर में कितने अफ़रात है अब मिसारे तो आप आप आजाम क्वाएटेते हैं कि आप कहते हैं कि वाज्यायो ल्योखावरन वाज्यायो ल्योखावरन वो जिया यो लियो घवरेंग पूरा सेक्टेंस सैम है बस जी की जगा लियो आंसर आगी Jeffrey Alright अब आपास थीस सेक्टेंस है वो है था यो जीगा हीजू था यो जीगा हाइजू था यो जीगा हाइजू था means he, यह means to have, जी means how many, ग, मेजरवर, हाइज, means children तो आप पूछ रहे हैं कि उसके कितने बच्चे हैं अब मिसालत आप आज आप देते हैं आप कहते हैं था यह सुग हाइज था यह सुग हाइज, था यह सुग हाइज, means he has four children मुझे उमीर है कि इस वीडियो के जरीए आपको इस ग्रवर पार्टिकल को समझते में बदत नहीं अगर ऐसा है तो प्लीज टोंट फगर सब्सक्राइब तो मैं यूट्यूब चैनल, थैंक यू